इलाबाद हाई कोट भवन के सौ साल पूरे होने पर 26 और 27 नौंबर को इलाबाद हाई कोट में होगा कारिक्रम सुप्रीम कोट के न्याय मूर्ती स्री रंजन गगोई होंगे मुख्य आतिती अबर हमाई तीन ब्रेजडेंशिल विल्डिंग तयार हो गई है उसका उठाटन वो करें तो यह फिलाल प्रोग्राम है और सौ साल कंप्लीट हो रहे हैं उसका एक आयोजन है इसमें आपको यह पता दे कि जब यह विल्डिंग बनी थी तो अंग्रेजों ने बहुत सोच समझ के यह बिल्डिंग तयार करी बीस और उसको नों ने यह देखा कि गर्मी यहां बहुत होती है और लू बहुत चलती है तो उसको नजर करते हुए यह बिल्डिंग बनाई विच was which is face jan वेस्ट, तो इस तरह से बनी कि जब वो लू चलती है और खस की टट्टियां लगती हैं, तो वो हाइक चिंबर हैं और कोट्रूम्स हैं, वो ठंडे रहती हैं, तो उसको देखते हुए बड़े साइटिफिकली ये बिल्डिंग बनी है, और ये सब रिकॉर्डेड है, हमाई म् आगाइब्स में इसकी सारी हिस्ट्री रखी हुई है, कि कैसे पत्थर बने हैं, पत्थर ये चुनार से आये हैं, जो मार्वल है वो मकराना से आया हुआ है, और ये जो आइरन ग्रिल्स हमाई जो लगी में हैं इस अब जगे, ये सब रोल्की में बनी है, रोल्की की एक फा और मैं बताता हूँ, इसमें जब ये बिल्डिंग बनी तो छे कोट्रूम्स थे, इन छे कोट्रूम्स में इंटर्नल एर वेंटिलेशन है, और उसके मोटर्स छत पर लगे हुए हैं, वो मतलब वो क्रॉम्टन ग्रीव्स की कंपनी थी, पुरानी, उनोंने उनके शायद बन हुए हैं, वो आज भी वहां मशीन उपर चत पर रखी हुए है, अब वो सब रिप्लेस हो गई, अब एर कंडिशनल लगे हैं और जहां तक लाइट का सवाल है, अभी तक हाई कोट की जो बिल्डिंग की जो लाइटिंग हो रही थी, वो फोकस लाइट और हैलोजन लाइट लगी हुए थी, अब उसमें बहुत भारी भिजली का खर्चा होता था, क्योंकि वो एनरजी बहुत खीचती थी, अब उसको हम लोगने मॉडनाइज करके नई लाइट्स लग नहीं है, वो LED लाइट्स हैं, तो एनरजी सेविंग डिवाइसे हैं, तो उसका भी अधाटन हम मार्च 2016 में हाई कोट 150 साल पुराना हो लिया, तो तब एक बड़ा आयोजन हुआ था, हमारे राश्पती आये थे, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया साहब आये थे, लॉग मिनिस्टर आये थे, गवनर आये थे, और मुख मंत्री, उक्तर प्रदेश ये सब नहीं होता है, फिर जून 2016 में हमारे प्रदान मंत्री मोदी जी भी पधारे थे, और ये जो बिलिलिंग है हाई कोट की, इसकी स्थापना 27 नवंबर 1916 में हुई थी, इसको अब 100 साल हो जाएंगे, तो 26 नवंबर में को इसका एक आयोजन कर रहे हैं, तो सेलिब्रेट 100 यर्स ऑफ दी इग्जिस्टेंस ऑफ दी हाई कोट बिलिलि, इस उकेशन पर जस्टिस गंजन गोगोई, जज सुप्रीम कोर्ट और इंडिया, वो पदारेंगे एस चीफ गेस्ट, उनके साथ दो सुप्रीम कोर्ट जजिस जो अलहावत से एलिवेट हुए हैं, जस्टिस आरके अगरवाल और जस्टिस अशोग भूशन, वो लोग भी आएंगे एस गे जजन 26 नवंबर को साड़े चार बजे हाई कोट फील्ड में होगा, उसके साथ साथ यह हाई कोट विल्डिंग को सजाया जा रहा है ऑन अ पर्मनेंट बेसिस, तो उसका इल्यूमिनेशन इस फंक्शन के बाद होगा, 27 नवंबर को हमारे चीफ गेस्ट साथ जो है, सुबह दस बजे, स्टैनली जाएंगे,